Most welcome to all of you in a class of history with Raghavendra Rajput. शुरुआत करते हैं। पहला टॉपिक है असहयोग आंदोलन। भारतीय इतिहास के टॉपिक बाय टॉपिक हम आपको हल करा रहे हैं, इससे बाहर कुछ नहीं मिलने वाला है। बहुत ही शॉर्ट नोट्स में एनसीईआरटी सिलेबस लेकर के चल रहा हूँ, तो इससे इससे पीछा पीछे का इतिहास हम पढ़ चुके हैं। आज हम असहयोग आंदोलन शुरू करेंगे। वर्ष 1920 से 1922 तक इस समय कांग्रेस के कोलकाता अधिवेशन का आयोजन हो रहा था। कब? 1920 से 22 का समय था असहयोग आंदोलन का टाइम, और कलकत्ता का कांग्रेस का कलकत्ता अधिवेशन चल रहा था। 1920 में कलकत्ता में दो अधिवेशन हुए, सॉरी कांग्रेस के दो अधिवेशन हुए। पहला अधिवेशन कलकत्ता में हुआ। कलकत्ता में असहयोग आंदोलन को पारित नहीं किया गया, अध्यक्षता लाला लाजपत राय ने की थी। और नागपुर में वार्षिक अधिवेशन हुआ, असहयोग आंदोलन पारित कर दिया गया, अध्यक्षता वीर राघवाचार्य जी के द्वारा की गई। प्रारंभ में मोतीलाल नेहरू, सी आर दास तथा श्रीमती एनी बेसेंट ने इस आंदोलन, मतलब ये इतने लोग जो हैं, मोतीलाल नेहरू, सी आर दास और एनी बेसेंट जी, इस आंदोलन के खिलाफ में थे। बाद में मोतीलाल नेहरू ने इस आंदोलन का समर्थन किया, लेकिन तीनों लोगों ने सभी, मतलब ये सभी जो खिलाफ थे सबने समर्थन नहीं किया। एनी बेसेंट ने इस आंदोलन को मूर्खतापूर्ण कार्य के रूप में बताया। सुभाष चंद्र बोस जी ने राष्ट्रीय संकट, गांधी जी के इस फैसले फैसले से असंतुष्ट होकर कुछ नेताओं ने अपनी पार्टी अलग बना ली। ठीक है, तो ये पूछ दिया जा सकता है कि जो आंदोलन चल रहा था इस समय कौन सा आंदोलन है? असहयोग आंदोलन। ठीक है, नागपुर में जो सॉरी असहयोग आंदोलन जो चल रहा था उसमें मोतीलाल नेहरू ने क्या किया? पहले विरोध में थे, बाद में उन्होंने समर्थन कर दिया। ठीक है, एनी बेसेंट ने इसको मूर्खतापूर्ण, यही पूछा जाता है किस क्रांतिकारी ने असहयोग आंदोलन को मूर्खा मूर्खतापूर्ण कार्य कहा, तो वो कहा है श्रीमती एनी बेसेंट जी ने। और किस क्रांतिकारी ने राष्ट्रीय संकट कहा इसे, वो सुभाष चंद्र बोस जी ने कहा है। आगे आइए, जब इनसे असंतुष्ट हुए तो कुछ नेताओं ने अपनी पार्टी बनाई। पार्टी पहली है स्वराज पार्टी, ये 1923 में बनाई गई और स्थान कहाँ था? इलाहाबाद। इलाहाबाद में बनाई गई। सचिव कौन थे? मोतीलाल नेहरू। संस्थापक सी आर दास। और उद्देश्य क्या था? विधान परिषद के चुनाव में भाग लेना। इस पार्टी ने भारत को स्वराज्य की प्राप्ति में सहयोग देना एवं ब्रिटिश साम्राज्यवादी व्यवस्था को समाप्त करने को अपना लक्ष्य बनाया। कोई भी पार्टी बनती है, कोई भी संगठन बनता है, उन सब का अपना अपना लक्ष्य होता है। तो स्वराज्य पार्टी का लक्ष्य था कि भारत में स्वराज्य की स्थापना करना ब्रिटिश साम्राज्यवादी व्यवस्था का विध्वंस करना, यही इनका लक्ष्य था। 1923 के चुनाव में स्वराज दल को मध्य प्रांत में पूर्ण बहुमत मिल गया। बंगाल, उत्तर प्रदेश, मुंबई में प्रधानता व केंद्रीय विधानमंडल में 145 में से 48 स्थान प्राप्त हुए। नेक्स्ट है साइमन कमीशन, वर्ष 1919, घोषणा 8 नवंबर 1917। अब देखिए यहीं पर समस्या आती है, यहीं पर भूलते हैं। मैंने to the point, only point to point note किया है, ऐसा कुछ नहीं नोट किया जिसमें आपको इधर उधर भटकना पड़े या आपका समय बर्बाद हो। मुझे आपके समय की कीमत पता है। वर्दी आपको पहननी है तो दिन रात समय के साथ चलिए, समय से आगे जाने की कोशिश करिए। समय को बर्बाद करके आप कुछ हासिल नहीं कर सकते हैं। तो देखिए साइमन कमीशन 1919 की बात करेंगे, कब साइमन कमीशन की बात करेंगे और घोषणा कब हुई साइमन कमीशन की? 1927, अट्ठारह, अब सॉरी 8 नवंबर 1927। और ये भारत कब पहुंचा? भारत पहुंचा है 1928 में। तीन डेटें इसके लिए आपको याद रखनी पड़ेंगी, ठीक है। उद्देश्य 1919 के चैन स्पोर्ट सुधार अधिनियम का मूल्यांकन करना। सदस्यों की संख्या 7 थी जो कि सबके सब ब्रिटिश सदस्य थे और यही बात भारतीयों के द्वारा इसके विरोध किए जाने का कारण बना। नारा कौन सा था? Simon commission go back, Simon commission go back. अब साइमन कमीशन के विरोध में कौन सा नारा दिया गया? Simon commission go back. और ये नारा दिया किसने था? लाला लाजपत राय के द्वारा दिया गया था। साइमन कमीशन 3 फरवरी, वही बात आगे भी मैंने बताया था, 3 डेटें याद रखनी पड़ेंगी। साइमन कमीशन आयोग 3 फरवरी 1928 को कहाँ पहुंचा? भारत पहुंचा। तीनों डेटें याद रखने वाली हैं। लाहौर में साइमन कमीशन आयोग के विरोध प्रदर्शन के दौरान हुए लाठीचार्ज में लाला लाजपत राय बुरी तरह से घायल हो गए, ठीक है। किस क्रांतिकारी की साइमन कमीशन गो बैक का नारा लगाते समय या साइमन कमीशन आयोग के विरोध में किस क्रांतिकारी की लाठीचार्ज में घायल अवस्था हो गई थी या घायल हो गया था? तो ये लाला लाजपत राय। लेकिन बाद में क्या हुआ, 17 नवंबर 1918 को लाला लाजपत राय की, 1928 को लाला लाजपत राय की मृत्यु हो गई थी। 17 नवंबर 1928 वही डेट सेम, लाठीचार्ज दोषी सैंडर्स की हत्या भगत सिंह जैसे क्रांतिकारी ने कर दी तुरंत, ठीक है, नगद दे दिया नहले पे दहला। अब है दांडी मार्च। 20 मार्च 1950 डाण्डी यात्रा प्रारंभ हुई। 5 अप्रैल 1930 को दांडी पहुंचे और 6 अप्रैल 1930 को नमक कानून तोड़कर सविनय अवज्ञा आंदोलन की घोषणा की। सविनय अवज्ञा आंदोलन अब देखिए सविनय अवज्ञा आंदोलन 26 दिसंबर उन्नीस सौ उनतीस, पूर्ण स्वराज्य का प्रस्ताव पारित हो गया। कहाँ हुआ? कांग्रेस के लाहौर अधिवेशन में। 26 जनवरी 1930 को पहला स्वाधीनता दिवस मनाया गया। प्रथम स्वतंत्र स्वाधीनता दिवस कब मनाया गया? 26 जनवरी 1930। 31 जनवरी 1930 को 11 सूत्री कार्यक्रम हुआ। अभी आगे बताएंगे आपको ये क्या था। बारदोली सत्याग्रह, बारदोली सत्याग्रह 1922 की बात है। गुजरात में बारदोली स्थान था और वहाँ के किसानों ने सरकार द्वारा जो 30% कर बढ़ाया गया था उसके विरोध में वल्लभ भाई पटेल के नेतृत्व में सत्याग्रह किया। अब बारदोली सत्याग्रह का नेतृत्व किसने किया? सरदार वल्लभ भाई पटेल ने। कहाँ शुरू हुआ? गुजरात में, गुजरात के बारदोली। किसका? कई बार ऐसे क्वेश्चन पड़ा था निम्नलिखित में से कौन सा किसान आंदोलन है, तो ये दो तीन आंदोलन लिख दिए जाएंगे, तो ये भी ध्यान रखने वाली बात है। किसानों ने, तो ये किसान आंदोलन था। 1922 बारदोली सत्याग्रह, स्थान गुजरात के बारदोली, किसके द्वारा? किसानों के द्वारा। 30% कर के विरोध में नेतृत्वकर्ता सरदार वल्लभ भाई पटेल। इतनी चीज़ें इससे याद रखनी है। देखिए दो लाइन नहीं हो सकती हैं, चार क्वेश्चन आपके तैयार तैयार हो जाते हैं। इतना सिंपल, इतना बढ़िया मैटर टाइप आपको नहीं मिलेगा, पूरे यूट्यूब की मैं गारंटी ले रहा हूँ। इस आंदोलन के असफल होने के बाद वहाँ की महिलाओं ने पटेल को सरदार की उपाधि दी। किसको? सरदार पटेल को। अब ये भी क्वेश्चन है <clears throat> कि सरदार पटेल को सरदार की उपाधि किसने दी? गुजरात की महिलाओं ने। कब दी? बारदोली सत्याग्रह के सफल होने के बाद। <clears throat> अब ये इतनी सी बात में आपके कितने क्वेश्चन तैयार हो रहे हैं, आप अपनी एक डायरी लेकर के बढ़िया छोटा सा सूक्ष्म नोटिस बना, नोट्स बना लें। अब आगे आएंगे स्वराज्य दिवस। क्या रहा? स्वराज, पूर्ण स्वराज्य दिवस, पूर्ण स्वराज्य दिवस वर्ष 26 जनवरी 1930 कांग्रेस का लाहौर अधिवेशन, अध्यक्षता जवाहरलाल नेहरू, स्थान लाहौर रावी नदी के तट पर, लक्ष्य पूर्ण स्वराज्य घोषित। बिल्कुल पॉइंट पॉइंट लिखे हैं हमने। अपार जनसमूह के मध्य नवग्रहित तिरंगे झंडे को फहराया गया। नेहरू ने कहा, ब्रिटिश सत्ता के सामने अब अधिक झुकना मनुष्य और ईश्वर दोनों के विरुद्ध है, दोनों के विरुद्ध अपराध है। प्रथम स्वाधीनता छब्बीस दिसंबर, छब्बीस जनवरी 1930। इसी के साथ प्रत्येक वर्ष 26 जनवरी को स्वतंत्रता दिवस मनाया गया। अब देखिए, भारत का जो संविधान था वो 26 नवंबर उन्नीस सौ उनचास को बनकर के तैयार हो गया था। 26 जनवरी की डेट याद रखने के लिए उसको जो है 26 जनवरी 1950 को लागू किया गया। इससे क्वेश्चन कितने आपके तैयार हो रहे हैं, जरा एक बार नज़र डालिए कि पूर्ण स्वराज्य कब की घटना है? ये 26 जनवरी 1930 की है। कहाँ की है? कांग्रेस के लाहौर अधिवेशन में। अध्यक्षता कौन कर रहा था? पंडित जवाहरलाल नेहरू। या ऐसे पूछ दिया जा सकता है कांग्रेस का लाहौर अधिवेशन कब हुआ था? 1930 को हुआ था। अध्यक्षता किसने की थी कांग्रेस के लाहौर अधिवेशन की? जवाहरलाल नेहरू ने की थी। स्थान कौन सा था? लाहौर। और किस नदी के तट पर थे? रावी नदी के तट पर, ऐसे ही पूछा सकता है। इसके बाद अपार जनसमूह के साथ अब पहला तिरंगा कब फहराया गया था? 26 जनवरी 1930 को। प्रथम स्वाधीनता दिवस कब मनाया गया? 26 जनवरी 1930 को। इसी के साथ प्रत्येक वर्ष 26 जनवरी को स्वतंत्रता दिवस मनाया जाता है। अगला है गांधी इरविन समझौता। समय की बात करेंगे 5 मार्च 1931, ठीक है। इसका अन्य दूसरा नाम क्या है? इसका नाम दिल्ली पैक्ट भी है। समझौता महात्मा गांधी तथा लॉर्ड इरविन के इरविन के मध्य हुआ। गांधी जी ने इस समझौते को बहुत ही महत्व दिया, परंतु जवाहरलाल नेहरू ने नेहरू और घोष ने इसकी कड़ी निंदा की, आलोचना की। अगला है गांधी जी के द्वारा ग्यारह प्रस्तुत ग्यारह सूत्री मांग। गांधी जी ने इरविन एवं रैमजे मैकडॉनल्ड के सम्मुख इकतीस जनवरी उन्नीस सौ तीस को ग्यारह सूत्री प्रस्ताव रखा, जो इस प्रकार है। विनिमय की दर में कमी की जाए, भू राजस्व एक बटे दो कर दिया जाए, मद्य निषेध लागू किया जाए, नमक कर समाप्त किया जाए, सैनिक व्यय में पचास प्रतिशत की कमी हो, अधिक वेतन पाने वाले सरकारी पदाधिकारी की संख्या कम की जाए, विदेशी कपड़ों पर विशेष आयात कर लगाया जाए, तटकर विधेयक लाया जाए, सभी राजनीतिक बंदी छोड़ दिए जाएं, गुप्तचर विभाग को समाप्त किया जाए, भारतीयों को आत्मरक्षा के लिए हथियार रखने का अधिकार दिया जाए। इतनी चीज़ें इन्होंने मांगी थी। अभी इसको देखिए, इसमें कभी-कभी कैसे पूछ दिए जाते हैं क्वेश्चन कि निम्नलिखित में से कौन सा गांधी जी की ग्यारह सूत्री प्रस्ताव में शामिल नहीं है या ग्यारह सूत्री प्रस्ताव में नहीं है। <clears throat> तो इन ग्यारह लाइनें जो हैं ये प्रस्ताव की, इनको जरूर एक दो बार पढ़ लें विधिवत तरीके से, ठीक है। नेक्स्ट है सविनय अवज्ञा आंदोलन। क्या है? सविनय अवज्ञा आंदोलन। स माने सहित, यानी विनय सहित, अवज्ञा मतलब आज्ञा न करना, विनय सहित आज्ञा न करने का आंदोलन है। गांधी जी ग्यारह सूत्री मांगों पर विचार न किया जाए, गांधी जी के ग्यारह सूत्री मांगों पर विचार न किया जाना सविनय अवज्ञा आंदोलन का कारण बना। शुरुआत कब हुई? 6 अप्रैल 1930 का। अब यहाँ भी आपको दो डेट याद रखनी है, अभी तो शुरुआत है। शुरुआत कब है? 6 अप्रैल 1930 की बात करेंगे। कहाँ से हुई? दांडी से, वो साबरमती से। आंदोलन का कार्यक्रम क्या था? नमक कानून का उल्लंघन, सरकारी सेवाओं, अदालतों, शिक्षा केंद्रों एवं उपाधियों का बहिष्कार, महिलाओं द्वारा शराब, अफीम, विदेशी कपड़ों की दुकानों पर धरना, समस्त विदेशी वस्तुओं का बहिष्कार किया जाए, यानी कर जाए, ये गलत किया जाए, और कर अदायगी को रोकना, ये कार्यक्रम के उद्देश्य थे। अब देखिए डाण्डी यात्रा।
12 मार्च 1930 को डाण्डी यात्रा शुरू हुई। डाण्डी यात्रा को नमक सत्याग्रह भी कहा जाता है। गांधी जी ने अपने 78 समर्थकों, कहीं कहीं 79 भी मिल जाते हैं, ठीक है, तो ये 78 बिल्कुल राइट है, लेकिन 78 और ये दोनों ऑप्शन जब दिए होंगे तो आप इसे टिक करेंगे, और अगर ये 78 नहीं दिया होगा तो 79 भी टिक कर सकते हैं, ठीक है। तो गांधी जी ने अपने 78 समर्थकों के साथ साबरमती आश्रम में 385 किलोमीटर दूर स्थित दांडी के लिए प्रस्थान किया। कहाँ से? अब कितने क्वेश्चन तैयार हो गए? डाण्डी यात्रा कब प्रारंभ हुई? 12 मार्च 1930 को। डाण्डी यात्रा को कौन <clears throat> का दूसरा और नाम क्या है? नमक सत्याग्रह या नमक आंदोलन, ठीक है। गांधी जी ने कितने समर्थकों के साथ यात्रा शुरू की? 78 समर्थकों के साथ। कहाँ से शुरू की? साबरमती आश्रम से। कितने किलोमीटर की दूरी? 385 किलोमीटर दूरी तय की। कितने दिन में तय की? लगभग 24 दिन में तय की है। और कहाँ पहुँचे? डांडी। डांडी पहुँच करके क्या हुआ? नमक बनाया था, ठीक है। 6 अप्रैल डांडी कब पहुँचे? 6 अप्रैल 1930 को डांडी पहुंचकर गांधी जी ने समुद्र तट पर नमक कानून तोड़ा, नमक बना करके। इस आंदोलन में महिलाओं की ज़्यादा भूमिका थी। इस आंदोलन के कारण ब्रिटिश ब्रिटिश सत्ता झल्ला गई और 5 मई 1930 को गांधी जी को गिरफ्तार कर लिया गया। इस आंदोलन की प्रचंडता का एहसास करके तत्कालीन वायसराय लॉर्ड इरविन ने गांधी जी से समझौता करना चाहा, जिसे गांधी इरविन समझौते के नाम से जाना जाता है। प्रथम गोलमेज सम्मेलन। अब इन सब के बाद में मामले को शांत करने के लिए गोलमेज सम्मेलन आयोजित किया गया। तो पहला गोलमेज सम्मेलन की बात करेंगे हम, 12 सितंबर 1930 आयोजन हुआ था। स्थान कौन सा था? लंदन में हुआ था। तत्कालीन ब्रिटिश सम्राट कौन थे? जॉर्ज पंचम थे। प्रधानमंत्री रैमजे मैकडॉनल्ड थे और इन्होंने ही अध्यक्षता की थी। अब देखिए जरा जरा सी लाइनें नहीं है, क्वेश्चन कितने तैयार हैं। आयोजन 12 दिसंबर 12 सितंबर 1930, स्थान लंदन में हुआ था प्रथम गोलमेज सम्मेलन। पूछ दिया जाए कि उस समय कौन था ब्रिटिश सम्राट? जॉर्ज पंचम थे। प्रधानमंत्री कौन था? रैमजे मैकडॉनल्ड थे। अध्यक्षता किसने की थी? रैमजे मैकडॉनल्ड ने की थी। इस सम्मेलन में भारतीय नरेश, हरिजन, सिख, मुसलमान, हिंदू, ईसाई, जमींदार, मजदूर संघ, वाणिज्य संघ के प्रतिनिधियों doctor B R Ambedkar, Tej Bahadur Sapru, Mohammad Ali Jinnah एवं मोहम्मद अली शामिल थे। डॉक्टर बी आर अंबेडकर ने सभी तीनों गोलमेज सम्मेलन में भाग लिया था, ठीक है। अब यहाँ विशेष क्या है, प्रथम गोलमेज सम्मेलन में डॉक्टर बी आर अंबेडकर हैं, ये पूछा जाता है, लेकिन कांग्रेस ने सम्मेलन में भाग नहीं लिया था। और यहाँ पर देख लीजिए खास तौर से किसने किसने लिया, किसने किसने नहीं लिया। देखिए ये चीज़ें तो नहीं पूछी जाएंगी कभी एग्जाम में, कम पूछी जाती हैं। यहाँ पूछी जाएगी बी आर अंबेडकर ने भाग लिया, लिया, तेग बहादुर सप्रू ने लिया, लिया, मोहम्मद अली जिन्ना ने लिया और मोहम्मद। अब इसको कैसे याद रखेंगे? देखिए डॉक्टर बी आर अंबेडकर और तेग बहादुर सप्रू। तो अब इसको साठ में लिख लीजिए। देखिए, doctor B R Ambedkar, A T Ambedkar ji, Tegh Bahadur Sapru ji और M Mohammad Ali Jinnah, A T M M, ठीक है, अंबेडकर जी, तेग बहादुर सप्रू, मोहम्मद अली जिन्ना, मोहम्मद अली, ठीक है। तो इस तरीके से इसको ए टी एम एम करके याद कर लीजिए। इतने लोगों ने भाग लिया। अब पूछ देता है, चार ऑप्शन देते हैं कि निम्नलिखित में से किसने प्रथम गोलमेज सम्मेलन में भाग नहीं लिया। तो इन चार को अगर ये चार चीज़ें पता होंगी ए टी एम एम, तो आपको पता हो जाएगा किसने किसने लिया और किसने किसने नहीं लिया। इसके बाद में मुख्य पॉइंट जो मोस्ट इम्पॉर्टेंट है याद करने के लायक इस सम्मेलन से, कांग्रेस ने सम्मेलन में भाग नहीं लिया, बहुत ज़्यादा एग्जाम में पूछे जाने वाली है। कारण क्या था? उस समय सविनय अवज्ञा आंदोलन चल रहा था। नेक्स्ट है द्वितीय गोलमेज सम्मेलन। अब पहला कब हुआ था? पहला देखिए कितना अंतर है। पहला गोलमेज सम्मेलन 12 सितंबर 1930 की बात करेंगे। कहाँ पर? 12 सितंबर 1930 लंदन की बात करेंगे। जॉर्ज पंचम सम्राट और अध्यक्षता रैमजे मैकनाल्ड, तत्कालीन प्रधानमंत्री रैमजे मैकनाल्ड। अब यहाँ पर देखिए, ये तो सेम रैमजे मैकनाल्ड भी हैं, स्थान भी लंदन है, तो डबल डबल तो याद नहीं करना है। लेकिन आयोजन 7 सितंबर 1931, ठीक है, 7 सितंबर 1931। अब यहाँ बात कर रहे थे हम 12 सितंबर 1930 की, ठीक है, 7 सितंबर 1931। अब फिर गांधी जी 12 सितंबर को इंग्लैंड पहुंचे, कांग्रेस के एकमात्र प्रतिनिधि थे। कौन? कांग्रेस के एकमात्र प्रतिनिधि ने किस गोलमेज सम्मेलन में भाग लिया? वो द्वितीय गोलमेज सम्मेलन था। कांग्रेस ने किस सम्मेलन में भाग नहीं लिया? वो प्रथम गोलमेज सम्मेलन था। दोनों गोलमेज सम्मेलन लंदन की बात करेंगे। एक 12 सितंबर 1930 को प्रथम हुआ था, दूसरा 7 सितंबर 1931 को, लगभग एक साल का अंतर है। इसके बाद में 12 सितंबर को गांधी जी इंग्लैंड पहुंचे थे, कांग्रेस के एकमात्र प्रतिनिधि थे, इसमें कांग्रेस ने भाग लिया था, लेकिन कांग्रेस के एकमात्र प्रतिनिधि के रूप में गांधी जी ने भाग लिया था इसमें। अब पूछ दिया जाए प्रथम सम्मेलन में गांधी जी ने भाग लिया था, नहीं लिया था। इसके बाद में है विशेष क्या था इसके लिए देखिए, श्रीमती एनी बेसेंट ने सम्मेलन में शामिल होकर भारतीय महिलाओं का प्रतिनिधित्व किया था। पहले गोलमेज सम्मेलन में श्रीमती एनी बेसेंट जी शामिल नहीं थी, दूसरे में शामिल होकर इन्होंने, तो कांग्रेस का प्रतिनिधित्व कौन कर रहे थे? गांधी जी कर रहे थे। भारतीय महिलाओं का प्रतिनिधित्व श्रीमती एनी बेसेंट जी कर रहे थे। इसके तहत ही गांधी एरविन समझौता हुआ। इस सम्मेलन में राजनीतिज्ञों ने की कुटिल चाल के कारण सांप्रदायिक समस्या पर समस्या उभर कर, इसी सम्मेलन से सांप्रदायिक समस्या उभर कर आई। क्यों? क्योंकि कुछ राजनीतिज्ञ थे, उन्होंने अपनी कुटिल चालें चल दी अपने लालच के लिए, समाज के लालच के लिए नहीं, इसको कहेंगे अपने लालच के लिए।
मुसलमानों एवं सिखों के साथ अनुसूचित जाति के लोगों के लिए भी राजनीति में भाग के राज, भी राजनीतिज्ञों ने भाग लिया, ठीक है। महत्वपूर्ण प्रतिनिधियों में बी आर अंबेडकर ने पृथक निर्वाचन की मांग की। बी आर अंबेडकर ने प्रथम निर्वाचन की मांग किस गोलमेज सम्मेलन में की? द्वितीय गोलमेज सम्मेलन में की है, ठीक है। गांधी जी को इससे गांधी जी को इससे बड़ा दुख हुआ, यानी गांधी जी इससे बहुत बड़े दुखी हुए। सम्मेलन में भारतीय संघ की रूपरेखा पर विचार विमर्श हुआ। भारत में एक संघीय न्यायालय की स्थापना की बात की गई। भारत में एक संघीय न्यायालय की स्थापना की बात कब की गई? द्वितीय गोलमेज सम्मेलन में। अनेक प्रतिनिधियों ने केंद्र में द्वैत शासन अपनाने की बात की। सांप्रदायिक समस्या के समाधान पर सम्मेलन में कोई निर्णय नहीं लिया जा सका। अतः 1 दिसंबर 1931 को द्वितीय गोलमेज सम्मेलन बिना किसी ठोस निर्णय के समाप्त हो गया, ठीक है। ये भारतीय इतिहास के कुछ टॉपिक हमने कवर किए। शेष टॉपिक को अगले वीडियो में कवर करते हैं। इसके बाद मैं आपको एक मास्टर वीडियो दूंगा जिसमें भारत का पूरा इतिहास होगा। एक मास्टर वीडियो देंगे जिसमें पूरा भारत का भूगोल होगा। एक मास्टर वीडियो में पूरा संविधान देंगे। ऐसे करके हम एक एक मास्टर वीडियो में पूरा संविधान, ये सारी चीज़ें दे देंगे। एक मास्टर वीडियो में संपूर्ण रीजनिंग देंगे, एक मास्टर वीडियो में संपूर्ण मैथ देंगे, लगभग जो आपके परीक्षा में होने वाले। अगर मेरे ये पाँच छः वीडियो आपने लगातार देख लिए हैं, आपका बहुत बड़ा फ़ायदा होने वाला है।